मन्सोर में 4 साल 10 महा की मासूम बच्चे के साथ दुश्कर्म करने का मामला सामने आया है आरोपी कोई दुसरा नहीं बलकि रिष्टेदारी है दर्दगी का शिकार हुई बच्चे का फलहाल चला अस्पताल में इलाच चल रहा है पुलिस ने आरोपी को गिरफतार कर लिया है वहीं घटना शामगर धाना शेत्र की है शामगर धाना की चन्दवासा चोकी शेत्र के गाउं में पेडित बच्चे के घर दूर का रिष्टदार शेर सिंग पता भोपाल सिंग सूंतिया राजपुत नाहरगर मनसोर और उसका साती सुकदेव 30 सितंबर की शिशाम को आये थे आरोपी शेर सिंगी नजर शुरू से ही बच्ची पर थी वहार रात में भी बच्ची को चोकलर दिलाने के बहाने ले जाने वाला था लेकिन मा ने मना कर दिया आपको बता दे राईवार सुबह 11 बजे बच्ची के पता महमानों के लिए सबजी बना रहे थे आरोपी का साती सुकदेव भी घर पर ही था बच्ची घर के बाहर आंगन में खेल रही थी इसी दुरान आरोपी बच्ची को चोकलर दिलाने का कहकर अपने साथ ले गया काफी देर तक बच्ची दिखाई नहीं थी बच्ची की मान ने उसे आसपास काफी ढूंडा लेकिन वहां कहीं नहीं मिली इसके बाद रिष्टेदार को शियर सिंग पर शक हुआ क्योंकि वहां भी गायब था शक गेरा हुआ तो परिजनों ने पुलिस को सूचना दी पुलिस ने बच्ची और आरोपी की तलाश चुरू की वहीं आरोपी के साथ दिखी बच्ची पुलिस को देख हुआ फरार फिर गिरफतार दोपहर तीन बजे एक सुनसान जगा पर आरोपी बच्ची के साथ दिखा लेकिन पुलिस को देख वहां मोके से फरार हो गया गायल अवस्ता में मिली बच्ची की हालत देखकर मा को समझ आ गया कि बेटी के साथ कुछ गलत हुआ है परिजनों ने आरोपी रिष्चदार की शिकायत थाने में कराई रईवार रात बच्ची को जला अस्पताल में भरती करवाए गया फलाल बच्ची को आईसियो में रखा गया है बच्ची की हालत ठीक है वहीं आरोपी शेर सिंग को पुलिस ने गरफतार कर लिया है मा की शिकायत पर शामगड पुलिस ने आरोपी के खलाफ अपरन रेप साइट अनिधाराओं में केस दर्ज किया है वहीं जेल की सचा काट चुका है आरोपी रेप का आरोपी शेर सिंग नारायन थाना छेत्र के फतेगड का रहने वाला है आरोपी वर महिला संबंदी तीन अपराद पहले ही दर्ज है महिला संबंदी एक अपराद में आरोपी साल 2016 में तीन साल जेल की सजाकाट कराया था एक साल पहले ही वहाँ जेल से रिहा हुआ था आदर्श न्यूस के लिए पत्रकार हिरालाल रेपारी की रिपोर्ट क्या हो रहा है आपकी मद्ध प्रदीश में हर खबर से अपडेट रहने के लिए आदर्श न्यूस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और आप हमें आने सोसल मीडिया हैंडल पर भी फालोग कर सकते हैं